हेलो दोस्तों मैं हूँ आकाश राजबुत और एक बार फिर से स्वागत करता हूँ हमारे सबी विवर्स का हमारी यूट्यूब चैनल आर एजुकेशन में दोस्तों आज की अपनी इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ यूपिटेट 2019 की एक इंपॉर्टन नोटिफिकेशन के बारे में जिहां दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ आप सभी को वो डेट जिसके बाद आप यूपिटेट 2019 के एक्जाम की आंसर कीज देख स और साथ ही उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं लेकिन उससे पहले एक बार हलका सा यूपिटेट के बारे में भी जान लेते हैं दोस्तों मैं आपको बता दूँ के यूपिटेट एक एक एक्जाम है जिसे यूपिबी इबी प्राइमरी और जूनियर लेवल टीचर्स के सेलेक् की दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि एक्जाम की ऑफिशल नोटिफिकेशन 31 अक्टोबर 2019 को आ गई थी जिसके बाद 1 नवेंबर 2019 से उसके लिए रेजिस्टेशन स्टार्ट हो गए थे और रेजिस्टेशन की लाज़ डेट थी 20 नवेंबर 2019 इसके बाद 12 दिसंबर को सभी कैंडिडिट्स के ऑफिशल वेबसाइट पर एड्मिट कार्ड रिलीस हो गए थे और एक्जाम हुआ था 8 जैनुरी 2020 को तो अब सवाल आता है कि यूपी टेट का ये एक्जाम था 2019 के लिए तो एक्जाम 2020 में क्यों हुआ था तो दोस्तों इसका जवाब मै आपको देता हूँ दोस्तों यूपी टेट 2019 का एक्जाम पहले 22 दिसंबर को होना था जिसको बाद में पोस्ट पॉंट करके 8 जैनुरी 2020 कर दिया गया और ऐसा किया गया CAA की वजह से हुए प्रोटेस्ट के कारण क्यूंकि इसकी वजह से यूपी के कई इलाकों में इंटर दोस्तों आप सभी आंसर की 14 जैनुरी 2020 के बाद से डाउनलोड कर सकते हैं और 14 जैनुरी से 17 जैनुरी तक कैंडिट्स उस आंसर की को चैलेंज कर सकते हैं और उस चैलेंज की क्लैरिफिकेशन के बाद एक फाइनल आंसर की रिलीस की जाएगी 31 जैनुरी 2020 को तो आप बात कर चेक कर सकते हैं Official website आप अपनी screen पर देख सकते हैं updeled.gov.in तो all the very best to all the candidates for their results So for more updates, stay connected to our education Subscribe to our channel and press the bell icon to get the latest updates one time